Today we are going to discuss section C. इसके पहले के जो भी ए और बी सेक्शन है उसके सारे आंसर्स आपको बुक में मिल जाएंगे। अगर आपको नहीं मिलते then I will provide it, okay. और इसके पहले जो आपको इलस्ट्रेशन दिए हुए हैं उसकी भी प्रैक्टिस करना, वो भी टू और थ्री मार्क के लिए इंपॉर्टेंट है। ओके ना सेवेंथ क्वेश्चन देखो Section C का, यहाँ से प्रैक्टिकल क्वेश्चन स्टार्ट हुआ है आपका। इसमें क्या पूछा हुआ है वो देख लेते पहले हम। The cost of living index number increase from 280 to 340 during a certain time period and the wage increase from rupees 13,500 to 14,750. Find the real gain और लॉस ऑफ द वर्कर। यहाँ पे एक वर्कर का यहाँ पे आपको क्या देके रखा हुआ है, cost of living index number दिया हुआ है। उन्होंने क्या बोला कि उनका था कितना, वो पहले 280 था, जो कि अब कितना हो गया है वो आपका 340 हो गया था उनका वर्कर का, ठीक है। ये उसका क्या था, cost of living index number. अभी यहाँ पे क्या बोला है, उनको जो वेजेस मिलते थे, वेजेस है कितना उनका था, कितना पहले 13,500, उसके बदले उनको भी कितना मिल रहा है 14,750। तो उन्होंने क्वेश्चन में क्या पूछा है कि वर्कर को इस बार प्रॉफिट हुआ है, कुछ एक्स्ट्रा मिला है या लॉस हुआ है, गेन हुआ है कि लॉस हुआ है वर्कर को, वो फाइंड करना है, ठीक है। अभी देखो एक्चुअल गेन कितना होना चाहिए था और कितना हो रहा है, हमें यहाँ पे ये फाइंड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कॉस्ट ऑफ लिविंग दे के रखा हुआ है, वेजेस दे के रखा है, तो हम पहले के बिहाफ पे कंपैरिजन करेंगे। पहले उनका था कितना टू एट, उनका पहले था कितना वो 280 उनका cost of living index number था। तो उस टाइम आप उनका कितना था वेजेस, उनको कितना मिल रहा था उस वक्त 13,500 मिल रहा था, ठीक है। अब इस बार उनका कितना कॉस्ट लिविंग इंडेक्स कितना हो गया, 340 हो गया। तो उनको कितना मिलना चाहिए था उसके हिसाब से, तो हम क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे। तो कैसे होगा ये, 340 into one three five double zero divided by two eighty. Calculate करो तो आपका इसका वैल्यू आएगा one six three nine two point eight five. मतलब कि उसको इसके मुताबिक कितना मिलना चाहिए था, अभी कितना वेजेस मिलना चाहिए था, 16,392.85। कितना मिला उसको इस बार, 14,750। तो उसको गेन हुआ है कि लॉस हुआ है, ऑब्वियसली उसको यहाँ पे क्या लॉस हुआ है। अब कितना लॉस हुआ है वो फाइंड किया, वो फाइंड करना है, वो पूछा है क्वेश्चन में हमें। तो हम क्या करेंगे, उसको कितना मिलना चाहिए था, 16,392.85 माइनस कितना मिल रहा है उसको अभी, 14,050। डिडक्ट करो, आपकी वैल्यू इसकी कितनी आएगी, 1642.85। ये इसका कितना रियल लॉस उसको बेयर करना पड़ा, किसको, वर्कर को। इनको इतना अमाउंट कम, एज कंपैरिजन में कम मिला है, ठीक है। समझ में आया? को, कोई भी क्वेश्चन ऐसा आएगा रियल गेन और लॉस हो तो कैसे फाइंड करना है हमको, पहले का उसका जो बेस यहाँ पे दिया हुआ है लिविंग इंडेक्स को, उसका अमाउंट और उसका जो वेजेस है वो लेंगे हम, उसके बिहाफ पे हम क्या पूरा कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। Now next question, Eight, the cost of living index number and average monthly wages are given follow. Find the real wage for each year. क्या बोला इसके अंदर क्वेश्चन में कि cost of living index number और एवरेज मंथली दिया हुआ है, हर ईयर का दिया हुआ है। जब भी ऐसा क्वेश्चन आया कि आपको हर ईयर का एवरेज मंथली वेजेस दे के रखा है और कॉस्ट लिविंग इंडेक्स नंबर दे के रखा है और पूछा है फाइंड द रियल वेज, तो रियल वेज का फॉर्मूला ही हमारा ये है कि average wage divided by cost of living index number into hundred. ये है रियल वेज का फॉर्मूला, ये न्यू है, नोट कर लेना अलग से, ठीक है। तो जब भी पूछा है क्वेश्चन में फाइंड द रियल वेज, क्या करोगे आप, average wage divide by cost of living index number into hundred. तो आपको क्वेश्चन में एवरेज मंथली वेजेस और लिविंग इंडेक्स नंबर भी दे के रखा है, क्या करना है आपको, सिंपली पुट करना है फॉर्मूला में और फाइंड करना है। तो यहाँ पे कितना होगा, एवरेज वेज कितना है उसका यहाँ पे thirty five thousand divided by one twenty into hundred, ठीक है। कैलकुलेट करो तो आपका इसका अमाउंट आएगा two nine one six six point six seven, समझे। सेम फॉर नेक्स्ट, यहाँ पे क्या करना है हमें, वही सेम फोर्टी थाउजेंड को डिवाइड करो आप वन फिफ्टी से एंड इंटू हंड्रेड, उसकी वैल्यू कितनी आएगी two six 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 point six seven, ठीक है। नाउ सेम फॉर दिस कितना है वो forty two thousand average monthly है, इंडेक्स नंबर कितना है इनका वन थर्टी इंटू हंड्रेड, तो आपकी इसका अमाउंट आएगा thirty two thousand three zero seven point six nine. इसका भी सेम वही करना है, fifty thousand divided by one sixty into hundred, इसका वैल्यू आएगा थ्री वन टू फाइव जीरो। समझे, हमें क्वेश्चन में क्या पूछा था, हर ईयर का हमें क्या रियल वेज फाइंड करना था, तो हमने क्या किया, हर ईयर का सिर्फ फॉर्मूला पुट किया, हमें क्वेश्चन में दोनों चीज़ दे के रखी थी, ठीक है। Now ninth one, ninth one क्या है देखो आप, the wholesale price index number for the year thousand fourteen and fifteen are found to be 177.6 and 181.2 respectively. Find the rate of inflation using the index number of the of both the year. आपको यहाँ पे रेट ऑफ इन्फ्लेशन पूछा है। इन्फ्लेशन का क्वेश्चन, आ, बहुत रेयर पूछा गया है, फिर भी अगर पूछे टू मार्क के लिए तो इसका फॉर्मूला है हमारा यहाँ पे कि rate of inflation, rate of inflation का फॉर्मूला क्या होगा हमारा, जो भी होलसेल प्राइस होगा ना, होलसेल प्राइस कौन सा, करंट ईयर का, मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ, करंट ईयर में का जो भी होलसेल प्राइस होगा उसको आप माइनस करोगे होलसेल प्राइस कौन से, प्रीवियस ईयर वाले से, फिर डिवाइड करोगे किससे, wholesale price of previous year into hundred. क्या करना है आपको क्वेश्चन में, आपको देखो यहाँ पे जब भी पूछा गया है find the rate of inflation, क्या करोगे आप यहाँ पे wholesale price of current year में से पहले आप माइनस करोगे wholesale rate price of previous year, फिर उसको डिवाइड कर दोगे same wholesale price of previous year से एंड देन इनटू हंड्रेड। अब इस क्वेश्चन में हमें क्या देके रखा है, देखो होलसेल प्राइस देके रखा है किसका, फिर फोर्टीन का, फिफ्टीन का, इसका मतलब ये हमारा कौन सा है, प्रीवियस ईयर का अमाउंट है, ये हमारा कौन सा है, करंट ईयर का अमाउंट है। तो हम पुट कर देंगे फॉर्मूला में, करंट ईयर कितना है हमारा यहाँ पे one eight one point two minus previous year कितना है हमारा यहाँ पे one seven seven point six divided by क्या है प्रीवियस ईयर कितना है वो हमारा, वो हमारा है one seven seven point six. Formula पे इस पे हंड्रेड इंटू किया, सॉल्व, उसको सॉल्व करो तो आपका कितना आएगा ये two point zero three percent. समझे? ओके, तो इस वे से आपको यहाँ पे ये फाइंड करना है rate of inflation. Now next the per, uh, tenth question, the percentage increase in the price relative of three items are 315, 328 and 390 respectively. If the importance of this item has ratio 5 ratio 7 ratio 8, find the general price index number. अभी क्वेश्चन में क्या, क्या दिया हुआ है, क्या पूछा क्या है वो देख लो। आपको पूछा है जनरल प्राइस इंडेक्स नंबर। हमें पता है इसका फॉर्मूला क्या है, इसका फॉर्मूला हमारा क्या होता है sigma I W upon sigma W, यही फॉर्मूला है। तो हमें यहाँ पे क्या दे के रखा है, percentage increase in price relative, मतलब हमें जो वैल्यूज दे के रखी है तीन, ये पूरा कैलकुलेट करके दिया हुआ है। इन शॉर्ट हमें आई दे के रखा हुआ है। हम यहाँ पे एक टेबल में यहाँ फॉर्म कर लेंगे जहाँ पे हमें सपोज कि आइटम्स का नाम तो दिया नहीं है, तीन है तो हमने नाम दे दिया उसको ए बी और सी नाम दे दिया, ठीक है। अभी इसका यहाँ पे इंडेक्स नंबर भी दे के रखा है आपको, इंडेक्स नंबर कैलकुलेट करके दिया हुआ है, क्वेश्चन मेरे को दिया है ना percentage increase in price relative, ऐसा एक क्वेश्चन सेक्शंस में भी आया था कोई 1.2 में शायद, ठीक है। तो वैसे ये भी एक खाली आपको इस वे में दिया हुआ है क्वेश्चन। तो क्या यहाँ पे करना है, ए का कितना है इसका 315, 328 एंड 390, ये हो गया हमारा इंडेक्स नंबर। वेटेज भी दे के रखा है, इनका अलग रेशियो कितना इंपॉर्टेंस है 5 7 8। अब तो फाइंड हो जाएगा। क्या करना है हमें, I W find करना है। क्या करोगे आप, I W को इंटू करोगे, मल्टीप्लाई करो, कितना आएगा इसका आएगा 1575, ये आपका आएगा 2296, इसको इंटू करो आपकी वैल्यू आएगी 3120। क्या चाहिए हमें, इनका एडअप फॉर्म, वैल्यू चाहिए, तो वो कितना होगा 6991। जस्ट पुट करो वैल्यू में, कितना है ये 6991 डिवाइड बाय डब्ल्यू कितना है पूरा आपको, इसको एडअप करो तो आपकी वैल्यू 20 आएगी। डिवाइड करो 20 से तो वैल्यू कितना आया 349.55। समझे कैसे फाइंड किया हमने यहाँ पे, जब पूछा था हमें general price index number, formula वही था, हमें आई दे के रखा है, कन्वर्ट करके पूरा कुछ नहीं करना है, इसमें वेटेज दिया हुआ, हमने सिंपली एक टेबल फॉर्म किया और उसको फाइंड कर दिया, ठीक है। Now eleventh one, If the average disposable income of the family of the class is rupees 25,000 in the year 1014 and if the cost of living index number of that class for the year 1016 with the base year 14 is 120, estimate the average disposable income of the family of that class in the year 2016.
इस क्वेश्चन में क्या दिया था आपको कि फैमिली बजट, यहाँ पे उनका जो इनकम है वो था कितना, twenty five thousand. Twenty five thousand उनका इनकम था। कौन सी ईयर में था वो? 2014 में था, ठीक है। और क्या पूछा है, if the cost of living index number of that class for the year 2016 will be the base year 2014 is 120, estimate the average disposable income of family of that class, uh, in the year 2016। हमें क्या दिया हुआ है, 2014 में उनका था कितना यहाँ पे इनकम 25,000 था। अभी आपको 2016 के बारे में उन्होंने खाली एक ही इन्फॉर्मेशन दी है कि उनका कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स जो है वो कितना है, 120 है। तो अभी उसका कितना है वो फाइंड करना है, अभी फ़िलहाल उसका कितना इनकम है तो वो हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो कैसे करोगे, अभी देखो ये 25,000 था उनका पहले का, 14 का, अभी उनमें कितना हो गया है, 120 हो गया है। एज we all know कि इसमें क्या हमारा 100 जो होता है बेस और जो प्लस इंक्रीमेंट जो एक्स्ट्रा होता है वो हमारा क्या होता है, एक्स्ट्रा इंडेक्स नंबर, एक्स्ट्रा जो इंक्रीज हुआ है इंडेक्स नंबर में करंट, करंट ईयर का वो फॉर्म किया होता है। सबको अपने को देके रखा है 280, तो 100 आपका क्या होता है बेस ईयर होता है, बाकी का 180 आपका क्या हो जाएगा, जो भी इंक्रीज हुआ है आपका करंट ईयर में वो होता है। तो यहाँ पे क्या दिया है आपको 120 दिया हुआ है। तो क्या करोगे आप इसमें, क्या मतलब कि 100 आपका तो बेस ईयर है ही, उस पर आपका 20% इंक्रीज हुआ है। तो क्या करोगे आप 25,000 का 20% फाइंड कर लोगे, 20%, तो आपकी वैल्यू कितनी आएगी, इसकी वैल्यू आई कितनी आएगी आपकी 5,000, कैलकुलेट करोगे तो, ठीक है, मतलब कि 5,000 इंक्रीज हुआ है। तो अभी यहाँ पे क्या पूछा है, 1016 में उनकी वैल्यू कितनी हुई वो पूछा है। था कितना पहले था 25,000 था, ठीक है, अभी कितना इंक्रीज हुआ उनका 20%, मतलब कि 5,000 इंक्रीज हुआ है उनका। तो फिलहाल कितना मिल रहा है उनको, 30,000। समझ में आया? तो उनके ये क्या उनका average disposable income of this current year 2016 का, समझे? मैं रिपीट करती हूँ, उनको आपको क्वेश्चन में क्या दिया था, उनकी डिस्पोजेबल इनकम थी कितनी था 14 में 25,000 थी। अभी का इन्फॉर्मेशन कुछ नहीं दिया है, सिंपली उन्होंने क्या बोला है, कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स जो है 120 है। एज we know हमारा 100 क्या होता है, हमेशा बेस होता है, जो ऊपर का हुआ वो हमारा क्या होता है, इंक्रीमेंट है जो भी आपका करंट ईयर में वो होता है, ठीक है। तो हमें क्वेश्चन में कितना 120 दिया है, मतलब 100 बेस 20 आपका क्या हो जाएगा, इंक्रीज जो हुआ इंडेक्स नंबर वो। तो हमने क्या किया, जो इंक्रीज पार्ट है उसका हमने फाइंड किया कि 25 तो है, उससे 20% और ज़्यादा मिला है, तो ये और 20% निकाला उसका हमने, तो कितना 5000 एट द एंड कितना हो, क्या होगा हमारा 25,000 को हम प्लस करेंगे जो इंक्रीज वैल्यू है उससे, कितना हुआ आपका 30,000। तो वो इसकी इस, इस ईयर की डिस्पोजेबल इनकम है। समझ में आया?
Now next question, the average monthly income of a worker was 16,000। यहाँ पे क्या बोला है, एवरेज मंथली इनकम वर्कर कितनी है, वो 16,000 है। कौन सी ईयर में है, 1015 का, ठीक है। And it increase to 20,000 in the year 1016। अब जो क्वेश्चन में आपको सिंपली दे के रखा है, पूरा उनका इनकम दे के रखा हुआ है। 1015 में उनका इनकम था कितना, 16,000 था, ठीक है। और 1016 में उनकी इनकम कितनी है, 20,000 है। क्वेश्चन में क्या पूछा है, find the index number of the income for the year 1016 comparison year 1015। Simple question पूछा है कि आपको इंडेक्स नंबर फाइंड करना है। As we all know index number का फॉर्मूला क्या होता है, P one by P zero into hundred. मतलब कि जो अभी भी, अभी के जो प्राइस या अभी की जो इनकम जो भी है आपका, वो डिवाइड बाय प्रीवियस ईयर की जो इनकम है या प्राइस जो भी है इंटू हंड्रेड। तो हमें क्वेश्चन में दोनों चीज़ दे के रखी है, अभी के भी करंट ईयर की भी दिए हुए है और प्रीवियस ईयर की भी दी हुई है। तो हम क्या करेंगे, इसको जस्ट डिवाइड कर पुट करेंगे फॉर्मूला में, 20,000 डिवाइडेड बाय 16,000 इंटू 100, तो आपकी वैल्यू आएगी 125। ये है आपका इंडेक्स नंबर। समझे, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, यहाँ डायरेक्ट सब कुछ दे के रखा था, आपने क्या किया, सिर्फ इंडेक्स नंबर का फॉर्मूला रख के उसमें पुट कर दिया है, ठीक है। Okay, now thirteen question, if the production of an item increased by 9 by 5 times in the year 1016 as compared to the base year, find the index number of production of the year 1016. अभी देखो, हमें खाली इतना पूछा है लोग ने कि फाइंड करना है हमें इंडेक्स नंबर फिलहाल का 1016 का, और क्वेश्चन में बोला है कि पहले के मुकाबले जो भी ईयर था पहले, जो भी आप मेंशन नहीं किया है, उसमें कितना इंक्रीमेंट आया है, नाइन बाई फाइव टाइम्स ज़्यादा हो गया है, ठीक है। तो हमें इतना पता है कि हम इंडेक्स नंबर कैसे फाइंड करते हैं, मतलब 100 हमारा बेस ईयर होता है प्लस जो हमारा इंक्रीज वैल्यू होती है हम वो लेते हैं, ये हमारा होता है इंडेक्स नंबर फाइंड करने का वे, ठीक है। तो ये हमारा 100 तो बेस ईयर है, वो तो है ही, plus nine by five times दिया है, मतलब वो उतने टाइम मल्टीप्लाइड है, हमें वैल्यू नहीं दिया है, तो हम क्या करेंगे, एज्यूम करेंगे वो as a 100 into nine by five, ठीक है। तो हमें वैल्यू अभी इसकी nine five, nine by five times की जो वैल्यू फाइंड हो जाएगी हमें यहाँ पे कितना होगा वो 100 प्लस कितना हुआ फाइंड करो इसको, तो आपकी वैल्यू इसकी आएगी 180। एट द एंड क्या दोनों को एडअप कर दो तो क्या हो जाएगा 280। तो आ-, इसका मतलब कि आपका फिलहाल का जो इंडेक्स नंबर है वो कितना है, 280 है। सिंपल क्वेश्चन था, सीधा क्या बोला है क्वेश्चन में कि आपका इंक्रीज हुआ है value nine by five time. हमें पता है कि बेस ईयर हमारा क्या 100 प्लस इंक्रीज वैल्यू होता है हमारे इंडेक्स नंबर का, तो 100 तो है ही, उसके साथ क्या बोला है इंक्रीज क्या हुआ वो नाइन बाई फाइव टाइम और बढ़ गया है, मतलब कि नाइन बाई फाइव टाइम हमें कुछ दिया हुआ है वैल्यू, कुछ मेंशन किया है प्राइस नहीं, तो हमने क्या किया हंड्रेड्स को, 100 को एज्यूम किया, तो 100 इंटू नाइन बाई फाइव किया तो वैल्यू कितनी हमारी उसकी आई 180। दोनों को एडअप किया तो आपको क्या आएगा इसका 280, वो आपका क्या हो जाएगा इंडेक्स नंबर, ठीक है। Now last question of section C, इसमें क्या दिया है देखो, If IL is equal to 22.221.5 and IF is equal to triple two, find IP. आपको क्वेश्चन में खाली इतनी ही इंफॉर्मेशन दे के रखी है और बोला है हमें आईपी फाइंड करो। सबसे पहले हम क्या कर लेंगे, इसका वैल्यू लिख ले, इसका फॉर्मूला लिखिए, किसका, IF का। फॉर्मूला क्या है इसका, under root I L into I P. हमारे पास जो वैल्यू दी हुई है हम पहले वो पुट कर लेंगे। हमें I F दिया हुआ है क्वेश्चन में, दिया हुआ I F कितना है वो ट्रिपल टू है। अंडर रूट I L दिया है वो भी दिया हुआ है, कितना है वो two two one point five. हमें I P नहीं दिया है तो मैंने उसको एज it is वही लिख दिया, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, मुझे अभी ये फाइंड करना है ना, और ये रूट में है तो मैं क्या सॉल्व कैसे करूँगी इसको। तो हम क्या करेंगे, रूट को निकालने के लिए हम क्या करते हैं कि दोनों साइड को हम क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। तो यानी कि हमने इसको स्क्वायर कर दिया तो क्या हो जाएगा, रूट निकल जाएगा। इसको स्क्वायर करो, उसका आप कैलकुलेट करो कैसी में, तो आपकी इसकी वैल्यू आएगी four nine two eight four. ये डबल इसका स्क्वायर किया तो रूट निकल गया, तो क्या हुआ बचा यहाँ पे two two one point five into I P. हमने क्यों यहाँ पे रूट लिया, यहाँ पे रूट निकालने के लिए हमने क्या किया, इसको दोनों साइड को हमने स्क्वायर कर दिया, ठीक है। अब ये वैल्यू हमको सॉल्व कर सकते हैं, तो अब क्या होगा, सिंपल ये जाएगा डिवाइड डिवीजन में, तो four nine two eight four divided by two two one point five is equal to I P. Simply divide कर दो तो आपकी वैल्यू आएगी two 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 point five zero. ये आ गई वैल्यू आपकी I P की। सिंपल सम था, हमने क्या किया, हमें यहाँ पे एक वैल्यू मिसिंग था, वो भी कौन सी, I P की। तो हमने क्या किया, जो वैल्यूज दिया है पहले वो हमने लिख लिया, उसके बाद क्या किया, हमें रूट निकालना था तो हमने क्या किया, दोनों साइड को स्क्वायर कर दिया। इसको स्क्वायर कर, यहाँ पे तो रूट नहीं है तो वैल्यू स्क्वायर हो गई, तो स्क्वायर वैल्यू हमारी कितनी आई इसकी, four, forty nine thousand two eighty four. इसका ऑलरेडी पूरा रूट में है तो जब स्क्वायर किया तो रूट निकल गया, तो क्या बचा यहाँ पे two two one point five into I P. हमने फिर क्या डिवाइड कर दिया, हमें I P की वैल्यू मिल गई, ठीक है। यहाँ तक हमारा Section C कंप्लीट हो गया है। इसके साथ आपको आपका जो भी टिपिकल एग्जाम्पल्स है या जो भी पीछे के एग्जाम्पल्स दे के रखे हुए हैं वो सब प्रैक्टिस करना है। नेक्स्ट क्लास में हम Section D सॉल्व करेंगे। Okay, thank you.